Hello friends, welcome to MS Maths. So previous video में हमने देखा था कि किस टाइप से zoneplate का कंस्ट्रक्शन क्या होता है, उसकी वर्किंग सिस्टम क्या है, और हमने यहाँ पे देखा था कि negative zone plate and positive zone plates क्या होती है। हमने zoneplate को नेगेटिव फोटोग्राफी में रिड्यूस भी किया था। So in this video we are going to discuss about zone plate formula derive for the focal length. हम यहाँ पे फोकल लेंथ के फॉर्मूले को डिराइव करेंगे। सो फोकल लेंथ का फॉर्मूला क्या होता है उसके लिए डेरिवेशन करेंगे, और zoneplate जो है उसके जो एक जो डिफ्रैक्शन पैटर्न देती है वो किस टाइप से देती है, और यहाँ से हम zoneplate की हेल्प से हम इसको समझेंगे। सो, हम यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं, let us, uh, let us consider a negative zone plate on which light is incident from point source. यहाँ पे हम एक नेगेटिव zoneplate ले रहे हैं। ओके, नेगेटिव zoneplate का मतलब होता है कि the light, the light obstructed from the even number of zones and transmitted from the odd number of zones. It means light जो है वो सम संख्या वाले जो जोन है उनसे ट्रांस, उनसे रोकी जाएगी, और जो विषम संख्या वाले जो जोन है उनसे यहाँ पे ये आगे, आगे चलेगी, आगे पारगमित होगी। तो उनको हम कहते हैं नेगेटिव जोन, या फिर हम इनको कहते हैं ऋणात्मक, या फिर हम इनको कहते हैं ऋणात्मक जोन। ओके, ऋणात्मक जोन पट्टिका हम यहाँ पे ले रहे हैं, ऋणात्मक जोन पट्टिका का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो डायग्राम में अगर आप देखें यहाँ पे तो क्या मिलेगा आपको यहाँ पे कि जो फर्स्ट नंबर जोन है वो कैसा है आपका यहाँ पे खाली है, इट मींस वहां पे इंक पोस्टेड नहीं है। फिर बात करते हैं जो सेकंड नंबर जोन है वहां पे इंक पोस्टेड है, फिर वापस फोर्थ नंबर जोन वो पोस्टेड है, इट मींस ये क्या है, सम संख्या में चल रहे हैं ना, यानी कि जो इवन नंबर है वो क्या है, डार्क है, वहां से लाइट क्या होगी, रोकी जाएगी, वहां पे लाइट जो है ऑब्स्ट्रक्ट की जाएगी। ओके, अब बात करते हैं कि the diffraction effect is observed at a point P. यहां से जो इसका डिफ्रैक्शन इफेक्ट है वो कहां पे ऑब्जर्व किया जाता है, इस पी पॉइंट पे इसका डिफ्रैक्शन ऑब्जर्व किया जाता है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, ये जो है वो लाइट सोर्स है। Okay, this is the light, this is the light source, और ये कैसा सोर्स है, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है, पॉइंट सोर्स हम इसको कह सकते हैं। पॉइंट सोर्स मतलब होता है बिंदुवत, ये कैसा है, बिंदुवत है, पॉइंट सोर्स है। So according to Huygens law या फिर Huygens theory, the light propagate in the wave front. Light जो होती है वो वेव फ्रंट या हम कह सकते हैं जो तरंगाग्र होती है उनमें चलती है। तो जब भी पॉइंट सोर्स होता है, when we will use the point source then the light propagate in the spherical wave fronts. Spherical wave front कब बनते हैं? जब आपके पास में लाइट सोर्स जो होता है वो बिल्कुल पॉइंट सोर्स होता है। तो यहाँ से क्या होगा कि ये इस टाइप से आप अगर देखते हैं तो यहाँ से आपके पास में स्फेरिकल वेव फ्रंट्स बनते हैं। ये इस टाइप से यहाँ पे स्फेरिकल वेव फ्रंट बनता है और ये स्फेरिकल वेव फ्रंट से यहाँ पे क्या बन रहा है आपके पास में? जॉन बन रहा है। वो कौन सा जॉन है? ये हमने नेगेटिव जॉन को यूज किया है। The distance from source to zone plate, जो सोर्स से जॉन प्लेट के बीच की डिस्टेंस है वो क्या है? यहाँ पे ए हमने लेट की है। ये जो डिस्टेंस है वो क्या है? ए लेंथ, ए है। ओके, ये जॉन प्लेट एकदम कह सकते हैं इसके आगे रखी गई है, तो थ्री डी में डायग्राम है इसलिए ये यहाँ पे यहाँ देख सकते हैं कि एकदम इन दोनों के बीच में एकदम इस टाइप से रखी गई। अगर आप इसको साइड से देखेंगे तो ये आपको इस, इस, इस तरह दिखेगी। तो पॉइंट सोर्स से यहाँ तक की डिस्टेंस ए है, आगे की पी तक की डिस्टेंस यहाँ पे क्या है? बी है। तो इस टाइप से आप इसको देखें। बाकी ये जो पूरा डायग्राम है, ये पूरा वर्किंग प्रोसेस किसमें हो रहा है? थ्री डी में है। हमने इसको टू डी में ऐसे हमें इसको जब डिनोट करेंगे तो ऐसा लगेगा कि ये वाले डिस्टेंस हम छोड़ रहे हैं। सेकंड क्या करेंगे कि इस ओ पॉइंट से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, ओके, ये वाले डिस्टेंस में चलो यहाँ तक पूरी डिनोट कर लेता हूँ। ये जो डिस्टेंस है वो कहाँ तक है? इस ओ पॉइंट तक है। ओके, ये यहाँ पे देख सकते हैं ये ओ पॉइंट है। अब यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो कितनी है? बी है। तो यहाँ पे पढ़े देखो क्या लिखा हुआ है, the distance from source to zone plate, source से जॉन प्लेट के बीच की डिस्टेंस कितनी है? ए डिस्टेंस है। एंड हम यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि जॉन प्लेट टू पी, ये जो जॉन प्लेट है इससे पी तक की जो डिस्टेंस है उसको हमने बी लेट किया है। अब एक बात बताएँ यहाँ से कि बी ये इसकी यहाँ से हम कह सकते हैं फर्स्ट जो आपकी जॉन प्लेट है उसकी डिस्टेंस भी क्या हो सकती है? बी हो सकती है ना। अब अगर मैं बात करूँ कि इससे आगे ऊपर ऊपर चलते हैं तो यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि फर्स्ट जॉन प्लेट तक इसकी डिस्टेंस बी है, सेकंड की भी डिस्टेंस क्या यहाँ पे क्या हो जाएगी? बी प्लस लैम्डा टू हो जाएगी। फिर क्या हो जाएगी आगे क्या हो जाएगा? B plus two lambda two. Lambda two क्या है यहाँ पे? वो फेज यहाँ पे अल्टरनेट में क्या हो रहा है, उसका फेज चेंज हो रहा है। जैसा कि आपने मैंने पहले भी बताया था, फिर बता देता हूँ कि लाइट जो होती है इस टाइप से चलती है। ओके, ये वेव जो होती है इस टाइप से चलती है। तो एक बार क्या हो रहा है इसका, यहाँ पे देख सकते हैं इस टाइप से, सेकंड टाइम में ये नेगेटिव में, तो क्या हो रहा है हर टाइम में इसका कितना हो रहा है, यहाँ से यहाँ तक की जो वेव लेंथ है कितनी है? लैम्डा, बट आप मतलब चेंज कितने के बाद आ रहा है? आफ्टर लैम्डा बाई टू उसमें क्या हो रहा है? चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हम लैम्डा बाई टू इसमें ऐड करते हैं। तो आप इस कंसेप्ट को ऐसे समझ सकते हैं। तो क्या होगा कि ये एन टर्म तक आगे चलेगा। एन टर्म तक चलने का मीनिंग क्या हो जाएगा? एन टर्म तक चलने का मीनिंग है कि ये आपकी कोई एम एन वी फ्रिंज है, ये sorry M N V zone plate है। एम एन ऐसे एक दो तीन ऐसे करते करते कितनी जोन प्लेट बना ली आपने? एन जोन प्लेट आपने वहाँ बना ली। और उस एन जोन प्लेट से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, ये वाली जो डिस्टेंस आप देख रहे हैं, ये वाली जो डिस्टेंस है इसको हमने क्या लेट कर लिया? B plus N lambda by two let कर लिया। लैम्डा बाई टू वही है, बी डिस्टेंस वही है, उसमें लैम्डा बाई टू ऐड कर रहे हैं। अब कितने लैम्डा बाई टू ऐड करना है? जितनी नंबर ऑफ जॉन है, जितना नंबर ऑफ जॉन है उसमें, जैसा कि यहाँ पर आप इस टेन ले रहे हो तो टेन हो जाएगा, टेन लैम्डा बाई टू हो जाएगा, इलेवन ले रहे हो तो इलेवन लैम्डा बाई टू हो जाएगा। ऐसे हमने जनरल टर्म में एन के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? एन लैम्डा बाई टू। फिर हम क्या करना है कि यहाँ से हमको इसका जो पाथ डिफरेंस है, पथांतर जो है वो फाइंड करना है। अच्छा एक चीज और ध्यान रखें यहाँ से कि जो ओ एम वाली जो डिस्टेंस है, सॉरी ये हो जाएगा यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ना, ध्यान रखें कि ओ एम एन वाली जो डिस्टेंस है, this is the radius of, this is the radius of M N zone. ये एम एन जोन जो है उसकी रेडियस है और इसका वैल्यू क्या है, वैल्यू है इसका यहाँ पे हम इसको लेट कर लेते हैं आर एन। आर एन हमने इसकी रेडियस लेट कर लिया, एन वे जॉन के लिए इसकी रेडियस क्या हो जाएगी, आर एन हो जाएगी। तो हम, हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से हमारा डेरिवेशन। तो यहाँ पे आप देखें कि जो zoneplate है इसको हमने क्या किया, अच्छा एक चीज, एक लाइन और यहाँ पे है जो हमने लिख रखी है, the light transmitted from the odd number, तो वो जो कि मैंने आपको पहले बताया क्योंकि नेगेटिव जो, जब भी आपके, आप जब नेगेटिव zoneplate लेते हो तो लाइट ट्रांसमिट कहाँ से होगी, ऑड नंबर वाली जोन से ट्रांसमिट होगी, एंड एब्स्ट्रैक्ट कहाँ से होगी, abstracted from even number of zones, even number से वो एब्स्ट्रैक्टेड होगी, यानी कि वहाँ पे वो उसको रोकी जाएगी, वहाँ पे वो रुक जाएगी, बाधा डाली जाएगी उसमें। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि जो हमारे पास में जो पाथ डिफरेंस है वो पाथ डिफरेंस क्या होगा। अच्छा एक बात बताएँ, मैं यहाँ से एस से पी तक चलता हूं तो ये तो क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक का तो क्या हो जाएगा इसका displacement, it means shortest distance, तो क्या हो जाएगा पाथ डिफरेंस कैसा होगा, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूं the path difference, the path difference between source and between rays. ये जो यहाँ से एक रेज आ रही है यहाँ से यहाँ तक, सेकंड जो यहाँ से यहाँ तक ऐसे घूम के आ रही है, उसके जो रेज का जो पाथ डिफरेंस है एट पी अलोंग, अलोंग हम किसके फाइंड कर रहे हैं, एस ओ पी, अलोंग हम किसके फाइंड कर रहे हैं, ध्यान देना S O P and S M N P. एक डिस्टेंस, एक जो है उसका पाथ क्या हो जाएगा S O and P, second उसका पाथ क्या हो जाएगा एस एम एन पी। तो ये यहाँ से हम इसका पाथ डिफरेंस अगर फाइंड करते हैं तो वो पाथ डिफरेंस क्या आएगा वो हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। सो अब ध्यान दें यहाँ पे कि अगर मैं बात करूँ पाथ डिफरेंस की, तो पाथ डिफरेंस आप देख सकते हैं कि जो एस एम एन पी वाला पाथ है ना, यहाँ से यहाँ तक वाला, ये ऐसे जब लाइट आ रही है तो ये पाथ कैसा बड़ा पाथ है, है ना। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इसके लिए अगर मैं पाथ डिफरेंस की बात करता हूँ that is S M N, ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसकी मैं बात करता हूँ, इसको तोड़ के अगर ब्रेक करके लिखता है तो एस एम एन तक की डिस्टेंस, फिर क्या हो जाएगा प्लस यहाँ पे आ जाएगा आपके पास में M N P, okay, minus क्या करेंगे हम इसमें से एस ओ प्लस क्या हो जाएगा ओ पी वाले डिस्टेंस को हम इसमें से माइनस करेंगे। तो अब एक चीज यहाँ पे ध्यान दें कि एस एम एन जो है उसको हम यहाँ पे क्या लेट कर, देखो यहाँ पे एस एम एन वाली जो लेंथ है उसको हमने ए लेट कर लिया, सॉरी जो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, जो सोर्स और इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो क्या है, ए है, ओके, प्लस यहाँ पे एम एन से पी तक की डिस्टेंस क्या हमने लेट की, B plus N lambda by two, यहाँ से हमने ये लेट की, देखें आप यहाँ पे ये वाली जो लेंथ है ऊपर आपको यहाँ पे बताया, यहाँ पे आपको लिखा दिया था ये वाली लेंथ, ओके, ये वाली जो लेंथ आप देख रहे हैं ये क्या है, B plus N lambda by two है, तो वो हमने यहाँ पे पुट कर दिया। माइनस हम क्या करेंगे इसमें से, आप यहाँ पे देखें माइनस हम क्या करेंगे यहाँ पे एस ए जो डिस्टेंस है वो कितनी है, ए है, प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये डिस्टेंस कितनी है, बी है। तो अब आपको डेल्टा फाइंड करना है, सिमिलरली सिंपली यहाँ से आप फाइंड कर सकते हैं। तो A plus B plus N lambda by two minus A minus B, it means A से ए, बी से बी जो है वो कैंसिल हो रहा है। तो आपके पास में पथांतर जो है, path difference, that is N lambda by two. So ये हो जाएगा हमारे इक्वेशन नंबर वन। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से जो इक्वेशन नंबर वन है इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ से इक्वेशन नंबर वन को हम इक्वेशन नंबर टू से रिलेट करेंगे, जो कि आप फाइंड करेंगे। इक्वेशन नंबर टू फाइंड करनी है आपको फ्रॉम ज्योमेट्री। अब ज्योमेट्री की बात मैं अगर करता हूं तो आप यहाँ पे देखें, मैं यहाँ पे लिखता हूं फ्रॉम ज्योमेट्री। ज्योमेट्री से मैं ये वैल्यू जो है वो फाइंड करता हूं, और कौन सी वैल्यू फाइंड करता हूं तो आप यहाँ पे देखें। तो ज्योमेट्री के लिए हम क्या करते हैं कि ये आप देख सकते हैं इस टाइप से यहाँ पे ट्रायंगल बनता है। कैसे बनता है देखो आप यहाँ से, ये वाला पॉइंट जो है इसके लिए, ये वाला जो पॉइंट है क्या हो जाएगा, एस पॉइंट हो जाएगा, and this is M N, और ये क्या हो जाएगा, पी पॉइंट हो जाएगा, और इसके बीच में ये क्या हो जाएगा, ओ पॉइंट हो जाएगा। यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगी, आर एन हो जाएगी। तो अब क्या करना है, यहाँ पे आपके पास में 90 डिग्री एंगल, यहाँ पे भी 90 डिग्री एंगल, ये सारा काम हमने क्या किया, यहाँ से यहाँ तक किया है। ओके, तो ये आप देख सकते हैं कि जो zoneplate है, यहाँ से ये जो zoneplate में ये ट्रायंगल जो बन रहा है, ये ट्रायंगल इसके इक्वल हो जाएगा। तो ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल जो है, आप ये क्या है, एक हम कह सकते हैं इस टाइप से दो ट्रायंगल बन रहे हैं, और ये जो, जो दो ट्रायंगल है, इन ट्रायंगल से क्या हो रहा है यहाँ पे, जो हम ज्योमेट्री से जिसका जो पाथ डिफरेंस होगा वो हम यहाँ पे फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे आप स्टार्ट करते हैं यहाँ से कि इसकी ज्योमेट्री से हम जो पाथ डिफरेंस है वो कैसे फाइंड करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ से देखें पाथ डिफरेंस जो होता है वो क्या होता है, डेल्टा। अब वही काम आपको करना है, S M N, okay, plus क्या हो जाएगा M N P, okay, minus क्या हो जाएगा यहाँ से S O plus O P. अब आपके पास में डिस्टेंसेज है, ये वाली यहां से यहां तक की डिस्टेंस कितनी है, ए डिस्टेंस है, फिर वापस यहां से यहां तक की डिस्टेंस कितनी है, बी डिस्टेंस है। तो आप इनमें वैल्यूज पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा delta is equal to S M N value आपको फाइंड करनी है। तो ये क्या हो जाएगा इसका hypotenuse, so hypotenuse is equal to root of base square plus perpendicular square. It means यहां से इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, अगर मैं इसकी वैल्यू की बात करता हूं, एस एम की वैल्यू देखो, एस एम की वैल्यू क्या हो जाएगी, रूट ऑफ, मैं यहाँ पे अलग कलर से लिख लेता हूं, एस एम की वैल्यू हमारे पास में आएगी that is A square plus R N. Okay, हम इसको पावर वन में भी लिख सकते हैं, आर एन यहाँ पे स्क्वायर हो जाएगा। और इसकी वैल्यू की मैं अगर बात करता हूं तो ये क्या हो जाएगा, root of B square plus R N. तो हमने दोनों की वैल्यू फाइंड कर दी, वो दोनों वैल्यू जो है हम यहाँ पे पुट कर देंगे। इट मींस हमारे पास में एस एम की वैल्यू क्या आ रही है, A square plus R N square पावर वन बाई टू लिख लेंगे। प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे B square plus R N square power क्या हो जाएगी? One by two square means power one by two minus हम क्या करेंगे इसमें से एस ओ की जो डिस्टेंस है वो कितनी है? ए है। प्लस ओपी की डिस्टेंस यहाँ पे बी है। तो अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है वो फाइंड करनी है। तो ये क्या हो जाएगा? डेल्टा इज इक्वल टू. अब यहाँ पे अगर हम बाइनोमियल थ्योरम का यूज करते हैं तो बाइनोमियल का फॉर्मेट बनाना पड़ेगा। इट मींस हमको क्या क्रिएट करना पड़ेगा, यहाँ पे वन क्रिएट करना पड़ेगा। ओके, ए स्क्वायर ये ए है तो इस ए को अगर मैं कॉमन लेता हूँ that is one plus R N square upon ये हो जाएगा A square power one by two. ये बाइनोमियल का जो द्विपद प्रमेय है उसका यहाँ पे फॉर्मेट बनता है। अब मैं यहाँ से भी बी स्क्वायर कॉमन लेता हूं तो one plus R N square, okay यहाँ पे स्क्वायर आएगा तो आर एन स्क्वायर अपॉन ये हो गया बी स्क्वायर पावर ये हो गया वन बाई टू माइनस ये हो गया ए प्लस बी। अब हम क्या करते हैं यहाँ पे कि इसकी जो वैल्यूज है इनको हम क्या करते हैं इस टाइप से लिख ले। ओके, यहाँ पे ये जो ए स्क्वायर है ना, यहाँ पे जब बाहर आएगा जिस पे भी पावर क्या होगी वन बाई टू होगी। इसका इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखें क्योंकि स्क्वायर से हम बाहर ले रहे हैं ना, तो इस पे क्या होगी पावर हाफ हो जाएगी। इट मीन सिंप्लीफाई अगर करते हैं तो ए वन प्लस ये आ रहा है आर एन स्क्वायर. अच्छा यहाँ पे बाइनोमियल थ्योरम का यूज भी कर लेते हैं तो ये हो जाएगा one plus one by two R N square upon ये हो जाएगा ए स्क्वायर। टू टर्म तक हम बाइनोमियल थ्योरम का यूज कर रहे हैं। ये हो जाएगा B one plus one by two R N square upon ये हो जाएगा बी स्क्वायर और यहाँ पे आ जाएगा minus A and minus B. अब यहाँ से आप ए एंड बी को कॉमन ले लेते हैं तो ए एंड बी को जब यहाँ से कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, देखें आप यहाँ पे delta is equal to A को मैं कॉमन ले रहा हूँ, ए को हमने यहाँ से कॉमन लिया है तो या फिर इसको क्या करते हैं कॉमन नहीं लेते हैं, अंदर मल्टीप्लाई करा देते हैं। ओके, मल्टीप्लाई कराएंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ये कट हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा ए प्लस ये हो जाएगा two R two two R N square upon sorry A R N square हो जाएगा, A R N square upon ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर। हमने इस ए को यहाँ पे मल्टीप्लाई कराया, इसको भी यहाँ पे मल्टीप्लाई कराएगा। सिमिलरली हम बी को अंदर मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हो जाएगा B R N square upon two B square. Okay, minus ये हो जाएगा ए माइनस बी। अब यहाँ से देख सकते हैं एट से ए कट हो रहा है, बी से बी कट हो रहा है। इट मीन्स हमारे पास में जो वैल्यू आ रही है वो क्या आ रही है, R N square by two को मैं कॉमन ले रहा हूं और यहाँ पे क्या हो जाएगा one upon A plus one upon B. So this is the equation number two. अब आप देख सकते हैं path difference from geometry and from theory जो है हमारे पास में इक्वल आ रहे हैं, यानी कि जो पाथ डिफरेंस है वो इक्वल ही होंगे ना। यहाँ तो हमने लैम्डा की फॉर्म में फाइंड किया है, यहाँ पे जो है हम इसमें जो रेडियस है उसकी फॉर्म में फाइंड कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं from equation number one and two लिख लेते हैं, from equation number one and two. तो इक्वेशन नंबर देख सकते हैं वन क्या है, N lambda by two, N lambda by two को हम यहाँ पे इसके इक्वल कर देंगे तो हमारे पास में A plus B A upon sorry one upon A plus one upon B की जो वैल्यूज है वो आ जाएगी।
इट मीन जब हम इनको इक्वल करते हैं तो ये हो जाएगा n lambda by two is equal to R N square by two और ये हो जाएगा one upon A plus one upon B. तो यहाँ से इस टू से टू ये कैंसिल हो रहा है, इट मीन्स आपके पास में one upon A plus one upon B की वैल्यू की अगर मैं बात करता हूं that is R N square upon ये हो जाएगा एन लैम्डा। ओके, ये हो जाएगी हमारी इक्वेशन नंबर थ्री। अब मैं क्या करता हूं कि जो लेंस फार्मूला है उसका मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, क्योंकि हमको फोकल लेंथ फाइंड करनी है ना, तो फोकल लेंथ हमको कहां से मिल सकती है, लेंस फार्मूला से। तो मैं उसको यहाँ पे कंसिडर कर रहा हूं। तो आप देखें यहाँ पे लेंस फार्मूला क्या होगा, तो लेंस फार्मूला क्या हो जाएगा, देखें यहाँ पे आ, ये हो जाएगा लेंस फार्मूला। तो मैं अगर लेंस फार्मूला की बात करता हूं तो लेंस फार्मूला क्या होता है, basically one upon V minus one upon U is equal to one upon H. So यहां से हम फोकल लेंथ की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। अगर मैं यहां से इसको ऐसे लिखूं वन अपॉन वी प्लस ये हो जाएगा minus one upon U is equal to one upon F, ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर फोर। तो अब क्या करेंगे हम इक्वेशन नंबर थ्री और फोर का हम यहाँ पे कंपैरिजन करेंगे। कैसे कंपैरिजन करेंगे देखें आप यहाँ से ए कौन सी डिस्टेंस, आप उसको ध्यान से देखना। ये अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे आपका सोर्स है, यहाँ पे जो फ्रिंजेस है वो जोन बन रहे हैं और यहाँ पे है पी। ए डिस्टेंस क्या है, ऑब्जेक्ट यानी कि लाइट सोर्स से यहाँ तक की डिस्टेंस ए है, तो ये क्या हो जाएगा, ए जो है उसको हम यहाँ पे यू से डिनोट कर लेंगे। फिर बी क्या है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस यानी कि ये बी है ये ए है। तो इसी टाइप से हम यहाँ पे अगर इसको कंसिडर करते हैं और इसको हम अगर हम इसमें भी साइन ऑफ कन्वेंशन लगाए ना, तो हमारे पास में यहाँ पे भी जो है वो माइनस आ सकता है, ये जो माइनस ए स्क्वायर आएगा। ओके, ये ए क्या आएगी, डिस्टेंस जो है वो माइनस में आएगी। सो बेसिकली हम इसको है ना इसके इक्वल लेट कर सकते हैं। तो ये आप क्या करेंगे, इसको इसके इक्वल लेट करेंगे और इक्वल लेट करने के बाद में आप यहाँ पे लिखेंगे from equation number three and four. Equation number three and four से हो जाएगा one upon F is equal to R N square upon N lambda. Okay, ये किसकी वैल्यू आई, वन अपॉन एफ की वैल्यू आई। बट अगर मैं बात करता हूं एफ की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, अगर मुझे यहाँ से एफ की वैल्यू फाइंड करनी है ना, एक काम करते हैं, ओके यहाँ से है ना हमने थोड़ा सा यहाँ पे आपके पास में n अपॉन आर एन आएगा। ओके, यहाँ पे क्या आएगा आपके पास में, ये हो जाएगा n lambda upon R N square हो जाएगा। सो बेसिकली हम उसका यूज यहाँ पे कर रहे हैं, तो ये n lambda upon R N square होगा, इसका थोड़ा सा ध्यान रखें आप। ये हो जाएगा वन अपॉन एफ की वैल्यू आएगी आपके पास में n lambda upon R N square, और एफ की वैल्यू जो है वो यहाँ आ जाएगी R N square upon N lambda. इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखें, यहाँ पे जो n lambda upon R N square होगा। ओके, तो ये क्या हो जाएगा, आर एन स्क्वायर होगा। तो इस चीज का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। तो ये जो आपके पास में फोकल लेंथ आती है, it is the focal length for zone plate. ये किसकी फोकल लेंथ है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं it is a focal length of zoneplate, ये हो जाएगी जॉन प्लेट के लिए focal length. Okay, zone plate के लिए क्या हो जाएगी, फोकल लेंथ। तो हमने यहाँ से जॉन प्लेट के लिए फोकल लेंथ का डेरिवेशन कर लिया है और हमने उसमें एकदम प्रूफ भी कर लिया। यहाँ से हम पाथ डिफरेंस लेकर चले थे, हमने यहाँ पे जॉन प्लेट की जो जॉन प्लेट ली है वो नेगेटिव जॉन प्लेट है, तो आप इसका थोड़ा ध्यान रखें। और इस डेरिवेशन में बस यहाँ पे थोड़ी सी हमारे से मिस्टेक हुई है कि यहाँ पे जो है वो एन लैम्डा लिखना था पहले, तो क्योंकि यहाँ से देख सकते हैं जब ये इसके अपॉन में जाएगा तो यहाँ से हम वन अपॉन ए की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं ना, तो जब ये इसके अपॉन में आएगा तो ये इस टाइप से हो जाएगा। आई होप आपको ये जो वीडियो है वो कंसेप्ट है वो समझ में आया होगा। So thanks for watching this video, keep watching MS Maths and subscribe the channel msmaths.